तो फ्रेंड्स देखिए, आज जो हम आपके लिए कॉपी लाए हैं यह political science semester 2 का core paper 4 है, ठीक। ये देखिए यहाँ पे कॉप जो लिखा हुआ है यूजी यानी कि अंडर ग्रेजुएट, ठीक। ये कौन कौन सा यूनिवर्सिटी के लिए काम देगा तो मैं, मैं बता दूँ स्पष्ट कि आपको binod Bihari Mahato koylanchal university dhanbad और vinoba bhave university hazaribag, ठीक, दो के लिए स्पेशल है। लेकिन इसे पूरे भारत में सभी यूनिवर्सिटी से लगभग मेल खा जाएगा, लेकिन दो यूनिवर्सिटियों से स्पेशल है, ठीक, और बाकी सभी यूनिवर्सिटियों से मेल खाएगा। political science यानी कि राजनीतिक विज्ञान, देखिए यहाँ पे फुल मार्क्स 80 हैं, आपको 3 घंटे का समय मिलता है जो कि फाइनल एग्जाम होता है। यहाँ पे देखिए 4 प्रश्न हैं, अम, 8 प्रश्न टोटल हैं, इसमें से 4 उत्तर देने होते हैं, जिसमें से प्रश्न 1 का उत्तर आपको कंपलसरी देना ही देना है और बाकी 3 आप 8 में से जो बनाएंगे, ठीक। तो यहाँ पे आइए शुरू करते हैं। पहले आपके ऑब-, नंबर 1 में 10 ऑब्जेक्टिव रहेंगे और उसके बाद हम देखेंगे, ठीक। तो पहले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, उसके बाद हम देखेंगे 5-5 मार्क्स के 2 होते हैं। तो ये देखिए पूछा है कि प्राचीन राजनीतिक चिंतन के स्रोत है, यानी कि इनमें से क्या है जो जिससे प्राचीन भारत का पता चलता है। तो वेद, जो कि ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, 4 प्रकार के होते हैं। वेद से पता चलता है या महाभारत से या उपनिषद से या इनमें से सभी। तो इसका उत्तर क्या होगा, इनमें से सभी। आपको उत्तर मैं सारा कुछ गूगल से सर्च मार लिया हूँ पूरी तरह से, उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। इसमें आपको किसी प्रकार का भय की जरूरत नहीं होगी। दूसरा क्वेश्चन क्या है ऑप्शन बी में, डॉक्टर अंबेडकर यानी कि भीमराव अंबेडकर ने किस स्थान पर बौद्ध धर्म को अपनाया था? तो भीमराव अंबेडकर ने नागपुर, जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक ना, यह नागपुर स्थान में 5 लाख लोगों के साथ बौद्ध धर्म अपनाया था। कब अपनाया था? 1955 में अपनाया था, ठीक, 1955 में अपनाया और 56 में इनका देहांत हो गया। अब देखिए यहाँ पे हमारा तीसरा क्वेश्चन आता है कि कौटिल्य का वास्तविक नाम क्या था? कौटिल्य यानी कि चाणक्य, ठीक, उनका वास्तविक नाम क्या था? बचपन में उसको विष्णुगुप्त कहा करते थे। क्या कहा करते थे? विष्णुगुप्त, ठीक, उनके घर वाले उन्हें क्या कहा करते थे? विष्णुगुप्त। अब देखिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन आता है डी कि ब्रह्म समाज की स्थापना क्या थी। तो आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं थोड़ा थोड़ा, ब्रह्म समाज एक बुद्धिजीवी वर्गों का समूह था जिसके हेड जो बोल सकते हैं वे हेड कौन थे? राजा राम मोहन राय। और इसकी स्थापना की गई थी कोलकाता में 1828 ईस्वी में, ठीक, कोलकाता जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है। अब हम देखते हैं नंबर ई नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है ई नंबर में, समाचार पत्र केसरी। केसरी एक समाचार पत्र था जिसकी स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य तिलक भी कहते हैं, ठीक। नॉलेज के लिए मैं सारा कुछ जितने भी जुड़े हुए चीज़ रहेंगे सारा कुछ बताते जाऊंगा। उसके बाद क्या है एफ नंबर में, गांधी जी के अनुसार धर्म से तात्पर्य है। धर्म से क्या तात्पर्य है? ये होगा डी ऑप्शन, ठीक, हिंदू मुस्लिम ईसाई कुछ नहीं होगा, ये होगा डी। मनुष्य के संपूर्ण विकास के लिए सभी धर्म जो अच्छाई है उसे था, ठीक।
अब हमारा जी नंबर क्वेश्चन आता है। जी नंबर क्या क्वेश्चन आता है? महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया? कब शुरू किया गया था? 1930 ईस्वी में। कहाँ से शुरू किया गया था? अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से, ठीक, महात्मा गांधी द्वारा। अब देखिए हमारा नेक्स्ट आता है क्या कि विनोबा भावे का जन्म कहाँ हुआ था? विनोबा भावे जो कि जन्म हुआ था, कब हुआ था? ग्यारह सितंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में। कहाँ पे हुआ था? महाराष्ट्र में हुआ था, ठीक, ग्यारह सितंबर अठारह सौ पचासी। और इनका प्रसिद्धि का कारण था भू आंदोलन, ठीक ना, भूमिदान आंदोलन जो बोलते हैं, भूदान आंदोलन, यानी कि लोगों से भूमि लेते थे और गरीबों में बांट देते थे अमीर जमींदारों से। आई नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि कौटिल्य ने किस सम्राट के साथ मिलकर मौर्य वंश की स्थापना की? तो किस सम्राट, उस सम्राट का नाम क्या था? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक। यहाँ पे शॉर्ट नाम दे दिया चंद्रगुप्त। इसे चंद्रगुप्त ने ही पढ़ा लिखा कर बड़ा बनाया था और उसे बाद में राजा बनाया था, ठीक। मगध का राजा जो अभी झारखंड और बिहार का क्षेत्र में आता है। देखिए आई नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने, ठीक। और स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे इसको मैं बता दूं तो रामकृष्ण परमहंस उनके गुरु थे। अब देखिए स्वामी विवेकानंद के जन्मतिथि को तो आप लोग मालूम ही होगा, युवा युवा दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक ना, यूथ डे। यहाँ पे देखिए बी नंबर क्वेश्चन, एक का बी, एक का ए हो गया, दस ऑब्जेक्टिव, एक का ए में, और बी में क्या आता है, पाँच अंक के दो नंबर। इधर देखिए पाँच दूना दस, पाँच एक अंक, एक क्वेश्चन के कितने अंक मिलेंगे, पाँच अंक, ठीक। तो आपको दो क्वेश्चन बनाने हैं, चार ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी, इनमें से किसी भी दो को बनाना है। पहला क्या है तो मैं बता देता हूँ। पहला है स्वदेशी के संबंध में बाल गंगाधर तिलक की धारणा की व्याख्या की। स्वदेशी यानी कि आपको मालूम ही होना चाहिए कि बाल गंगाधर तिलक ने अंग्रेजी शिक्षा की जो है काफ़ी निंदा की थी, लेकिन वे पूर्णतः सफल नहीं हो पाए। भारतीय राजनीतिक चिंतन के अध्ययन के स्रोत यानी कि राजनीतिक के कौन कौन से ग्रंथ है जिससे हमें राजनीति का पता चलता है। सी में क्या है, बी आर अंबेडकर के धर्म संबंधी विचारों को लिखना है, आपको बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म के बारे में लिख देना है भीमराव अंबेडकर के। उसके बाद क्या है, डी नंबर में अर्थशास्त्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, कौटिल्य द्वारा लिखी गई अर्थशास्त्र पर छोटी सी लेख बता दीजिएगा। हमारा दो नंबर क्वेश्चन क्या आता है जो कि बीस अंक के लिए होता है। यहाँ पे मैं कुछ हेल्प करना चाहूँगा आपको कि जितने भी पाँच अंक के जो क्वेश्चन आए थे ना, इनको आप दो पेज में उत्तर दीजिएगा, ठीक। आपको अगर पाँच अंक लेना है या फिर चार अंक, तो दो पेज में टू द पॉइंट में लिखेंगे तो आपको चार से पाँच अंक मिल जाएंगे। और ये बीस अंक के क्वेश्चन है, इसे कोशिश कीजिएगा कि चार से छः पेज में उत्तर लिखिए, ठीक। चार से छः पेज में अगर आप उत्तर लिखेंगे तो सोलह से बीस के बीच आपको मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक। टू द पॉइंट में होना चाहिए। अब देखिए राजा राम मोहन राय के राजनीतिक विचारों की विवेचना कीजिए। राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज की स्थापना की, सती प्रथा भ्रूण हत्या, बाल विवाह, इन सभी के बारे में आपको लिख देना है डिटेल में, ठीक। कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत, कौटिल्य ने राजा के सात सिद्धांत बताए थे, ठीक ना, सात अंग के समान बताए थे, आपको उन सभी को लिखना है। गुप्तचर विभाग, मंत्री, राजा, ठीक, मस्तिष्क, राजकोष, उन सभी के बारे में लिख देना है। उसके बाद चार नंबर में क्या आता है, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के मुख्य स्रोत की विवेचना के लिए। वही राजनीतिक वाला फिर से आ गया कि प्रमुख स्रोत क्या होते हैं कि जिससे राजनीतिक पता चलता है। तो मैं बता दूं, वेद, पुराण, महाभारत, रामायण, ठीक, धर्म, बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, इन सभी के बारे में आप बता दीजिएगा। अगला हमारा क्या आता है पाँच नंबर में, स्वामी विवेकानंद के राजनीतिक एवं सामाजिक दर्शन का वर्णन करें। तो स्वामी विवेकानंद के राजनीतिक और सामाजिक दर्शन बता दीजिएगा। शिकागो में जो भाषण दिए थे अमेरिका के, ठीक ना, अठारह सौ तिरानवे में भाषण दिए थे ना, बस उसी प्रसिद्ध भाषण को लिखना है और उनके सामाजिक आदर्शों को बता दीजिएगा। छः नंबर में गांधी जी की सत्याग्रह की अवधारणा का परीक्षण, गांधी जी के सत्याग्रह, सत्य के लिए आग्रह, गांधी जी के सत्याग्रह के टोटल पूरा लिख दीजिएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, सातवां नंबर, सेवन नंबर में क्या बता रहा है, सामाजिक न्याय पर अंबेडकर के विचारों का विवरण। अंबेडकर जी का जो विचार था किस प्रकार का था आप बता दीजिएगा, ठीक। सामाजिक न्याय पे दलित वर्गों का किस प्रकार उत्थान किया, सारा कुछ डिटेल में लिख दीजिएगा। डिटेल में लिखना है भाई, समझे ना। तो भाइयों बहनों, आपको कैसा लगा आप हमें बताइएगा, और हम उम्मीद कर ही सकते हैं कि आपको काफ़ी हेल्प कर रहा होगी हमारी वीडियो। विनोबा भावे की राजनीतिक चिंतन को प्रदान योग्य एवं को संक्षेप में लिखे। क्या बोल रहे हैं, विनोबा भावे की भारतीय राजनीतिक चिंतन को प्रदान योगदान को संक्षेप में लिखे। विनोबा भावे को संक्षेप में छोटा सा रूप में लिखना है, कोई ज़रूरी नहीं कि आप छः पेज में इसका उत्तर दें, ठीक ना। आपको जितना आता है उतना लिखिए, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि छः पेज में देंगे तो क्या होगा, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। और बाकी एक मैं अपने लिए खुद बनाया हूँ, ज़िंदगी एक सफ़र है सुहाना, यहाँ कब क्या होगा किसने है जाना, ठीक ना। तो इसलिए इंजॉय कीजिए और अच्छा से रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। और आपको हम उम्मीद करते हैं कि हमेशा आपको ज्ञान से भरे हुए वीडियो दे सकें। तो इसी के साथ फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा क्योंकि जान है तो जहान है। धन्यवाद।